नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, chanakya neeti Chanakya द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। Chanakya एक महान ज्ञानी थे जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। जानिए Chanakya की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियां जो आपको जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, बेइज्जती यानी अपमान एक ऐसी चीज है जो कोई भी इंसान बर्दाश्त नहीं कर सकता। आज के दौर में छोटे-छोटे बच्चे भी जरा-जरा सी बात पर इंसल्ट फील करने लगते हैं। कुछ लोग अपमान को भूल जाते हैं तो कुछ लोग इससे डिप्रेशन में चले जाते हैं। दोस्तों, आमतौर पर आपका कोई अपमान करेगा तो आप सीधे उसी भाषा में उसे जवाब देने लगेंगे, लेकिन आचार्य Chanakya ने इस तरीके को सही नहीं बताया है। उन्होंने कुछ ऐसी नीतियां बताई हैं जिसकी मदद से आप अपमान करने का सही बदला ले सकते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि एक बार खुद आचार्य Chanakya का अपमान हुआ था। आचार्य Chanakya का अपमान नंद वंश के राजा धनानंद ने किया था, लेकिन आचार्य Chanakya ने अपने गुस्से को जाहिर नहीं होने दिया और उसे अपना हथियार बनाकर अपने सभी दुश्मनों का नाश कर दिया। दोस्तों, यह समय तो राजा और महाराजाओं के दौर का था जब एक राजा दूसरे राजा पर अपनी सत्ता स्थापित करने के लिए आक्रमण करते थे, लेकिन आज के समय में आप आचार्य Chanakya की इन नीतियों को समझकर बेइज्जती करने वालों को करारा जवाब दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसी ही कुछ बातों के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। आप चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, chanakya neeti के अनुसार अगर कोई शत्रु आपसे ज्यादा ताकतवर है तो उसे उसके अनुकूल चलकर, दुष्ट प्रभाव वाले को उसके विरुद्ध चलकर, समान बल वाले शत्रु को विनय और बल से नीचा दिखाया जा सकता है। तो अगर आपका कोई अपमान करता है तो उसे आचार्य Chanakya की इन नीतियों द्वारा पराजित करने की कोशिश करें। दोस्तों, आचार्य Chanakya आगे बताते हैं, जब कोई आपका अपमान करे तो उस समय खुद को शांत रखने की कोशिश करें उसे उसकी भाषा में जवाब देने की बजाय उस इंसान की तरफ देखकर थोड़ा मुस्कुरा दें। आप खुद देखेंगे कि सामने वाला इंसान खुद को ही अपमानित महसूस करने लगेगा, वो आपको खुश देखकर चिढ़ेगा। दोस्तों, बहुत से लोग इस नीति को अपनाते हैं। शास्त्रों में मौन रहने को सबसे बड़ा हथियार माना जाता है, क्योंकि इससे सामने वाला कभी नहीं जान पाएगा कि आपके मन में क्या चल रहा है। दोस्तों, आचार्य Chanakya के अनुसार समझदार इंसान कभी दूसरों को अपमानित नहीं करते। जिन लोगों को दूसरों का अपमान करना अच्छा लगता है वो जीवन में कभी भी सफल नहीं हो सकते। आचार्य Chanakya आगे बताते हैं, दुश्मनों को हराने के लिए सबसे सही तरीका यह है कि पहले उसे अपनी कूटनीति में फंसाएं, यानी कि उसकी शक्तियों और उसके सहयोगियों को उससे दूर करें। दोस्तों, ntv motivation के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.